तो चुली अब वक्त हो चला है आपकी फेवरिट शो इश्कुबास से जूड़ी कुछ खास खबरे देने का और साथ-साथ शो के अफकमिंग ट्रैक के बारे में फुल डिटेल्स देने का तो चली करते हैं शुरुआत लेकर उससे पहले आपको बता देते हैं कि क्या कुछ हुआ था अब शो के अंदर लास्ट सीक्वेंस में तो आपने देखा ही होगा कि कैसे अनिका का परसो वाला ड्रामा कंटिनू रहता है और साथ-साथ शिवाय को जलाने का ड्रामा भी रहता है कंटिनुवेशन में जहां रुदर भी कराता है पूरे खांदान को कुछ डायलोग ज्याद और साधी शिवाय को चुढ़ाने के लिए उसे कोई फर्क नहीं बढ़ता है वाला डायलोग चिपकाता रहता है इसके साथ ही आपने ये भी देखा होगा कि कैसे शिवाय को वाकई फरक पढ़ने लगता है साथ साथ आपने अनिका और शिवाय का वो वाला मोमेंट भी देखा होगा जब अनिका जान बूच कर शिड़ाने के लिए शिवाय की सामने गाना गा रही होती है और कहीं जाने के लिए स्पेशल तरीके से तयार भी हो रही होती है लेकिन शिवाय को ये देख करा रहा होता है वाकई बहुत ज्यादा गुसा तो अब आप देखने वाले हैं कि कैसे कैसे शो में लगेगा एक और खतरनाक तड़का जब दिल बोले अबरोय और इश्कबास हो जाएंगे अगले एपिसोड से मर्श और साथ ही अब आपको देखने को मिलने वाला है रागिनी वाला ट्रैक भी जो होने वाला है अब पूरे अबरोय परिवार के साथ बहुत ही जादा धमाकेदार यूगि जब शिवाय रुद्र ओमकार होंगे एक साथ तो भहीं दूसरी तरफ अनिका गौरी और भव्या भी होंगे एक तरफ तो इसके बाद अब कैसे कैसे सारे इश्कबाश शो में लगाते हैं बहुत ही धमाकेदार तड़का ये देखने वाले हैं आप साथ-साथ आप ये भी देखने वाले हैं कि अब कैसे रूडी का बड़्ड सेलिब्रेशन होने वाला है अबरोय मेंचन में इ फिर इसके बाद कैसे कहानी वे लगता है नया तड़का और इसके बाद कैसे कहानी लेती है एक नया मोड ये देखना होने वाला है बहुत ही जादा दुल्चस्प तो बने रही है हमारे साथ और साथ ही सब्सक्राइब पीजिए हमारा चैनल टॉप न्यूस जस्ट फर यू टॉप न्यूस से आस्था की रिपोर्ट